नमस्कार दोस्तों अगर आपने अभी तक ब्रिज करन्या को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी रेड कलर सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर सब्सक्राइब करें और साथ ही बैल आइकन पर क्लिक कर All Option को सलेक्ट करें दोस्तों मालक्ष्मी के कृपा कौन प्राप्त नहीं करना चाहता अगर आप भी मातालक्ष्मी की असेम क्रिपा चाहते हैं तो कमेंस में जरूर लिखे जै मालक्ष्मी जै माता दी दोस्तों मालक्ष्मी के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है दोस्तों इस भागदोड भरी जंदगी में हर इंसान पैसे के पीछे दोड रहा है आर्थिक रूप से मजबूत होने के लिए कई तरीके के उपाय अपनाए जाते हैं कई लोग तो अपने जंदगी में धन की देवी मालक्षमी को खुश करने के लिए पूरा दिन पूजा पाठ और बाकी की चीजों में लगा देते हैं अगर आप भी अपने घर में मालक्षमी के क्रिपच आते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है दोस्तों जाडू को लक्षमी माता का ही दूसरा रूप माना जाता है और अगर आप यहां बताये जाने वाले समय पर जाडू लगाते हैं तो उस घर के अंदर माता लक्षमी को आना ही पड़ता है दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस समय जाडू लगाने से मा लक्षमी जल्द प्रसन होती है साती हम आपको बताएंगे जाडु के कुछ बहतरी नुपाय जिन से आपको लाब मिलेगा और आपको जाडू को किस समय नहीं लगाना चाहिए ताकि आपको एक ही वीडियो में सारी जानकारी मिल सके तो दोस्तों इस वीडियो को अंतक पूरी जानकारी के लिए जरूर देखिएगा दोस्तों हमारे शास्त्रों में पुरानिक धार्मि ग्रंतों में कई शगुन अप्शगुन बताए गए हैं और उन परंपराओं में कुछ विशेश बाते जाडु से भी जुड़ी है तो आईए उस बारे में जानते हैं दोस्तों सबसे पहले तो ये जान लें कि घर में जाडु को उल्टा रखना बहुत ही जादा अप्शगुन माना जाता है अगर आप अपने घर में जाडु उल्टा रखते हैं तो तुरंत आप सामधान हो जाईए आपको ऐसा कभी भी नहीं करना चाहिए ये बहुत बड़ा अप्शगुन माना जाता है और कई लोग ये गलती करके मान भी चुके हैं के हाँ ये गलती उन्होंने की थी तो ये गलती भूल से भी आपको नहीं करनी चाहिए दोस्तो इसी तरह जाडू पर पैर रखना बहुत ही अप्शेगुन माना जाता है अतै आप अपने घर में साक्षात मा लक्षमी को ठोकर मार रहे हैं इसलिए आप भूल कर भी ये गलती ना करे अगर लक्षमी मा को प्रसंद करना चाहते हैं तो घरों में प्रयोग होने वा और पती और कंगाल दोनों बन सकता है कुछ शास्तरों में तो जाडू को लक्षमी और उनकी बहन अलक्षमी से जोड़ कर भी देखा जाता है घर में आपने अक्सर ही अपनी मम्मी या फिर बड़े बुजर्गों से सुना होगा कि जाडू को उल्टा मत रखो क्योंकि ये होता है या फिर जाडू पर पैर मत मारो मालक्षमी नाराज हो जाएंगी वग्यरे वग्यरे यकीन मानिए ये सब फिजूल की बाते बिल्कुल भी नहीं है बास्तु शास्तर के हिसाब से घर की हर चीज़ का बहुत ही जादा महत्व होता है जाडू से जुड़ी कई बाते ह जो आप नहीं जानते होंगे जैसे जाडू कि समय लगानी चाहिए ये तो सबको पता है कि शाम के समय जाडू नहीं लगानी चाहिए लेकिन कभी अगर बहुत ही जरूरी हो जाए शाम के समय जाडू लगाना तो ऐसे में क्या करना है ये बात जानना भी बहुत ही जरूरी ह क्योंकि अगर ऐसे में सावधानी ना बढ़ती जाए तो मा लक्ष्मी ना राज होकर हमेशा के लिए आपके घर से जा सकती है साथ ही हम आपको बताएंगे कि जाडू लगाने का शुब समय कौन सा है अगर इस समय पे आप जाड़ू लगाएंगे तो मा लक्ष्मी आपके घर में स्थाय रूप से हमेशा के लिए वास करेगी और आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की देखने को मिलेगी घर में बरकत देखने को मिलेगी दोस्तों ऐसा माना जाता है कि सुभा के समय ब्रम काल का समय होता है और ब्रम काल का समय होने के कारण इस दोरान देवताओं का धर्ती के उपर वास होता है और देवता इस समय रमन करने के लिए निकलते हैं तो सुभा का समय जो होता है यानि के चार बजे से लेकर सुभा साथ बजे तक का समय जो है वो सूर्य उद्य का समय होता है इस समय कोई भी व्यक्ति अपने घर की सपाई कर ले तो ये बौut ही ज़ाधा शुब फल आपको देता है तोसुबह सूर्य उद्य के साथ ही अगर आप अपने घर में ज़ाड़ू लगा लेते हैं बहुत ही अच्छा समय है और इस समय जो ग्रहणी जाडू लगा लेती है उसके जीवन के वारे न्यारे हो जाते हैं और उसे जीवन में कभी भी तकलीफे नहीं देखनी पड़ती इसे के साथ दोस्तों हम आपको बताएंगे कि अगर आपको शाम के समय जाडू लगानी ही है तो ऐसे में आप अपने घर का कच्रा शाम को ही बाहर ना पैके उसे आप इकठा कर ले और दिवार से सटा करके उस कच्रे को वहीं छोड़ दीजिए सुभा आप सुभा की जाडू के साथ ही उस कच्रे को घर से बाहर करें लेकिन रात को उस कच्रे को आप घर से बाहर पैकने की भूल ना करें लेकिन अगर हो सके तो शाम के समय जाड़ू अवोइट करें बहुत ही मजबूरी हो जाए तब के लिए हमने आपको यह उपाय बताया है तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंस में जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शियर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद दोस्तों आपका दिन शुब रहे जयमा लक्ष्मी जयमा तरदी